हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप लोग? तो बच्चे, ये हमारी तीसरी एमसीक्यू वीडियो है FIRST AID AND HEALTH की, और इसमें जो है कि हम 25 क्वेश्चन जो है कि डिस्कस करेंगे, दो जिसमें कि दो चैप्टर होंगे, एक रेस्पिरेटरी सिस्टम और दूसरा है हमारा ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम। तो इसमें बच्चे हम देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक काम करिए कि आप एक पेन ले लीजिए या फिर पेपर या फिर जो भी आप ये देखिएगा कि अगर सही होते हैं तो सही का टिक और गलत होते हैं तो गलत का टिक लगा लीजिएगा। ऐसे जो है ना कि आप लोगों को बाद में पता चलेगा कि कितने सही किए हैं और कितने गलत, और नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा कि मेरे इतने क्वेश्चन आए हैं। अपना नाम भी लिख सकते हैं, हाँ नाम भी लिख दीजिएगा और रोल नंबर भी लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो हम अपने पहले क्वेश्चन पे चलते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या पूछा है। तो इसमें पहले पूछा है बच्चे कि प्रत्येक सांस में हम हवा का लगभग कितना भाग जो है अंदर लेते हैं, ठीक है। तो जैसे कि हमने एक बार सांस लिया तो हम कितना जो है अमाउंट जो है सांस के माध्यम से फेफड़े में भरते हैं एक बार में, यही पूछा है। तो इसमें विकल्प दिया है कि 1000 सीसी, 100 सीसी, 500 सीसी या 800 सीसी। सीसी मतलब होता है बच्चे यहाँ क्यूबिक पर सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसमें आपका विकल्प हो जाएगा 500 सीसी। तो आप लोग एक बार में इतना अमाउंट जो है फेफड़े में भरते हैं, ऐसे करते हैं तो ठीक है। चलिए हमारा दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पे पूछा है कार्बन मोनोऑक्साइड एक गैस है। तो खुद हमारा कार्बन जो है क्वेश्चन ही एकदम कमज़ोर हो दिख रहा है। चलिए यहाँ पे देखते हैं इसके क्या क्या जो है विशेषताएं हैं। तो स्वादहीन होती है कार्बन मोनोऑक्साइड, गंधहीन होती है, रंगहीन होती है, या इनमें से सभी होती है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो होती है भले खतरनाक होती है बच्चे, लेकिन ये इसमें सारे गुण पाए जाते हैं। तो इसमें विकल्प हो जाएगा डी सही। चलिए ठीक है, अब चलिए देखते हैं कि हमारा तीसरा क्वेश्चन पूछा है रक्त का स्वाद कैसा होता है। तो ये जो जो बच्चे खून पिए हैं वो बताएं जल्दी से कि जो है रक्त का स्वाद कैसा होता है। मीठा होता है, खट्टा होता है, खारा होता है, बिना स्वाद का होता है। तो थोड़ा सा खून पी सकते हैं अपना, तो इसमें देखेंगे तो एक खारा, खारा इन द सेंस की नमकीन जैसा लगता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका तीसरा क्वेश्चन। और चौथा पूछा है कि हृदय धड़क कर दबाव बनाता है जिसे रक्तदाब कहते हैं। जैसे आप कहते हैं ना कि ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर कैसे मापते हैं, तो जब आपका हार्ट जो है बीट करता है तो वो ब्लड को फेंकता है और ब्लड जो है आपकी आर्टरी से होकर फ्लो करता है, और आर्टरी में जो है कि जो दबाव उस ब्लड से पड़ेगा उसी को हम लोग रक्तदाब कहते हैं। तो चौथे का हो जाएगा विकल्प सी सही, आर्टरी यानी कि धमनी में वो दबाव नापा जाता है, ठीक है। चलिए पांचवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चे, और यहाँ पे देखिए पूछा है कि चमकीला लाल रक्त किसमें पाया जाता है? यानी कि चमकीला लाल का से अर्थ है कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी कि साफ ब्लड जो है वो किसमें पाया जाता है? नर्व्स में पाया जाता है, धमनियों में पाया जाता है, या फिर तंत्रिकाओं में पाया जाता है, या ये सभी में पाया जाता है? तो आप सबको मैंने क्लास में बताया है, कई बार बताया है कि जो साफ ब्लड होता है बच्चे वो धमनियों में बहता है या आर्टरी में बहता है। तो बी विकल्प सही हो जाएगा पाँचवें का। छठवां क्वेश्चन हमारा पूछा है कि निम्न में से कौन वायु मार्ग का हिस्सा नहीं है? वायु मार्ग इन द सेंस कि बच्चे जो आप सांस लेते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, तो कौन कौन से उसमें अंग शामिल हैं? सांस की नली शामिल है, नाक शामिल है, गला शामिल है, फेफड़े शामिल हैं। तो इसमें जो है बच्चे बाकी तीन शामिल हैं गला को छोड़ करके, तो आप जो है उसको ग्रास नली बोलते हैं, इसको छोड़ देते हैं, बाकी सब शामिल हैं। चलिए ठीक है, हमारा सातवां क्वेश्चन है, पूछा है कि जो हार्ट है वो कंपार्टमेंट नहीं है, मतलब हार्ट का कंपार्टमेंट नहीं है। तो आप सबको मैंने बताया था कि हार्ट में जो है चार चैम्बर होते हैं, दायां निलय, बायां निलय, दायां अलिंद, बायां अलिंद। तो इसमें बच्चे हम लोग देख लेते हैं ना कि कौन कौन सा पूछ दिया है, तो इसमें तो सब दिए हैं और सारे जो है कि कंपार्टमेंट हैं, और डी पूछा है कि इनमें से कोई नहीं, तो डी ही गलत हो जाएगा, ठीक है, यानी कि यही नहीं है, बाकी सब तो हृदय के पार्ट हैं। चलिए आठवें क्वेश्चन पे चलते हैं और यहाँ पे पूछा है कि रक्त का वह भाग जो हल्का पीला है जिसमें प्रोटीन, एंजाइम और अन्य तत्व मिले होते हैं उसे कहते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि जो आपका ब्लड होता है उसमें चार पार्ट होते हैं, प्लाज्मा होता है, प्लेटलेट्स होता है, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी होते हैं। तो जो ये पीलापन थोड़ा हल्का होता है प्रोटीन एंजाइम वाला बच्चे, वो प्लाज्मा में पाया जाता है, तो प्लाज्मा आपका सही हो जाएगा उत्तर, आठवें का हो जाएगा बी सही, ठीक है। चलिए नौवें पे चलते हैं और नौवां क्वेश्चन में पूछा है कि हाँ स्थिति में व्यक्ति का वायु मार्ग संकरा हो जाता है, सूज जाता है और अतिरिक्त जो है बलगम उत्पन्न होता है। बलगम मतलब जिसे खखार भी बोल देते हैं, गाढ़ा सा थूक। तो एक कौन सी स्थिति होती है जिसमें वायु मार्ग संकरा हो जाता है, सूज जाता है और बलगम ज़्यादा बनने लगता है? तो इसमें तीन चीज़ें हैं, डूबने से सूजन हो जाती है, अस्थमा हो जाता है या कोई नहीं। तो आपको मैंने बताया था बच्चे ये सब सारे जो लक्षण हैं ना वो अस्थमा में होते हैं, ठीक है। तो आपका बी सही हो जाएगा नौवें का। अब इसमें पूछा है डब्ल्यू बी सी का पूर्ण रूप क्या है, यानी full form of W B C. तो बहुत सारे बच्चे यहाँ गलत करेंगे, देखो बोलेंगे कि व्हाइट ब्लड सेल है, लेकिन बच्चे नहीं, इसका फुल फॉर्म होगा आप लोगों का व्हाइट ब्लड कार्पसल्स होगा, ठीक है। तो आपका दसवां का ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए ग्यारहवें क्वेश्चन पे चलते हैं और यहाँ पे देखिए पूछा है कि शरीर का जो अशुद्ध रक्त होता है शिरा के माध्यम से हृदय के जिस भाग में प्राप्त होता है। तो मैंने आपको बताया था बच्चे कि जो है आपके बॉडी में जब रक्त साफ जाता है तो कुछ टाइम बाद वो अशुद्ध हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड मिल जाती है। तो वापस जो जब हृदय में आता है तो दाएँ साइड आता है और दाएँ साइड में पहले दाएँ अलिंद में आता है, ठीक है। तो आपका हो जाएगा बी सही, ठीक। चलिए अपने चलते हैं बारहवें क्वेश्चन पे और यहाँ पे देखते हैं पूछा है कि जो फेफड़े हैं फुफ्फुस नामक झिल्ली से ढके होते हैं। तो मैंने भी आपको बताया था फुफ्फुस यानी कि जो प्लूरा होता है, एक फेफड़े के चारों तरफ पन्नी जैसा एक स्ट्रक्चर बना के कवर होता है, क्योंकि जब फेफड़ा फूलता है सांस लेने पे और पचकता है तो कहीं चेस्ट कैविटी में अंदर दीवारों से घर्षण ना हो जाए, उसको बचाता है। तो क्या ये बात सही है, फुफ्फुस होता है? तो आप लोग बताइए। तो सही बात है, होता है। तो बारहवें का हो जाएगा ए सही, ठीक है। जिनको बस विश्वास ना हो फेफड़ा अपना चेक कर सकते हैं खोल के। बाकी चलिए चलते हैं तेरहवें क्वेश्चन पे, और यहाँ पे पूछा है कि कैरोटिड धमनी हृदय के निकट एक प्रमुख धमनी है, वो कहाँ पाई जाती है? तो बच्चे क्लास में तो मैंने शायद एक क्वेश्चन छोड़ दिया था, लेकिन यहाँ पे आप देखिए कि कैरोटिड धमनी जो होती है, आप देखेंगे जो वॉइस बॉक्स है, जो आपकी गर्दन है, हार्ट के ऊपर मैंने लेकिन दिखाया था तीन नली गई हुई थी जिसमें से कि ब्लड आपके मस्तिष्क को जा रहा था, तो वही जो नली ऊपर जाती है तीन, उन्हीं उन्हीं को जो है बोल देते हैं कैरोटिड धमनी, ठीक है। तो वो गले में पाई जाती है बच्चे, गर्दन में। तो यह है जो आपका बी सही हो गया, ठीक है, गर्दन में। चलिए आपके चलते हैं चौदहवें क्वेश्चन पे, और बच्चे यहाँ पे देखते हैं पूछा है एक सामान्य वयस्क में नाड़ी की दर बीट प्रति मिनट के बीच होती है। जो आपके डॉक्टर जी जाते हैं बुखार नापने तो हाथ पकड़ के अंगूठे के पास जो है आपकी नाड़ी चेक करते हैं, तो वही पूछा है कि वो कितनी बार एक मिनट में बीट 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 करती है। तो वो आप जब नापेंगे तो लगभग साठ से सौ के बीच में बीट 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 करती है, ठीक है। तो ये आपके हो जाएगा क्वेश्चन ए सही, ठीक है। चलते हैं अपने पंद्रहवें क्वेश्चन पे, और यहाँ पे पूछा है बच्चे कि जब हृदय संकुचित होता है तो धमनी में दबाव बढ़ता है, घटता है, वैसा ही रहता है, कुछ नहीं होता है। तो बच्चे अब इसका कहने का अर्थ यह है कि जब आपका हृदय संकुचित होता है, सिकुड़ता है, तो आर्टरी में जाहिर सी बात है जब सिकुड़ेगा तो सारा ब्लड निकल जाएगा, निकल के कहाँ जाएगा, धमनी में जाएगा, तो धमनी में स्पीड से जाएगा तो धमनी फूल जाएगी, यानी दबाव ब्लड ज़्यादा जाने से बढ़ जाएगा, ठीक है। तो बच्चे हो जाएगा विकल्प ए सही, जब हृदय सिकुड़ेगा तो धमनी में दबाव ब्लड का बढ़ेगा। चलिए सोलहवें क्वेश्चन पे चलते हैं। जब सीरा धमनी और हृदय में रक्त का थक्का जम जाता है तो उसे कहते हैं। क्लास में मैंने क्वेश्चन कराया भी है, तो आप सबको पता है कि अचानक से कभी-कभी ना ये आपके अलग-अलग सिराओं धमनियों में जो है थक्का जम जाता है। तो देखे होंगे कुछ लोगों के पैरों में बहुत सारी गांठें बन जाती हैं या लोग चल नहीं पाते हैं। तो ये सब बीमारी तब होती है जब बहुत कम लोग चलते हैं, आलस करते हैं, सोए रहते हैं खा खा के, तो उसमें उस समय होती है। तो बच्चे ये पूछा है कि इस जब रक्त का रक्त का थक्का जम जाता है हृदय में धमनी शिरा में तो उसे बोलते हैं क्या? तो इसको थ्रोम्बस बोलते हैं, ठीक है बच्चे। तो विकल्प हो जाएगा सी सही, थ्रोम्बस बोलते हैं। और यहाँ पे अब देखते हैं हमारा सत्रहवां क्वेश्चन है जिसमें पूछा है कि फेफड़ों में ऐसी नसें होती हैं जो मस्तिष्क के एक क्षेत्र से जुड़ी होती हैं जिसे श्वसन केंद्र कहा जाता है। ये बात सही है या गलत है या अर्धसत्य है या झूठ बात है?
तो आप सबको पता है कि जो फेफड़े होते हैं बच्चे, वो सब कहीं ना कहीं ज्वाइंट होते हैं मस्तिष्क से और उसे बोलते हैं रेस्पिरेटरी सेंटर। तो ये बात बिल्कुल सही है, सत्रहवें का ए सही हो जाएगा आपके। अब चलिए अठारहवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, और यहाँ पे पूछा है कि सांस रुकने के बाद भी दिल थोड़ी देर के लिए धड़कना जारी रख सकता है। तो ये आपने सबने देखा होगा, टीवी में भी देखा होगा, मूवी में भी देखा होगा कि जो हार्ट ट्रांसप्लांट होता है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में लगता है, तो कुछ लोग एंबुलेंस से काफ़ी दूर तक ले जाते हैं, तो कुछ टाइम तक ज़िंदा रहेगा हार्ट, धड़कता रहेगा तभी तो। तो ये बात बिल्कुल सही है, तो धड़ कुछ टाइम तक धड़कता रहता है, ठीक है, तो ये बात सत्य है। उन्नीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, और यहाँ पे पूछा है कि जब व्यक्ति को हल्की घुटन का अनुभव होता है तो यह वायु मार्ग को साफ करने का प्राकृतिक तरीका है। जैसे आपको कुछ अटक गया हल्का फुल्का, या फिर कुछ ऐसा लगता है कि सांस ठीक से नहीं ले पा रहे हैं ना, तो आप एक नेचुरली आप खांसते हैं <coughs> ऐसे कर देते हैं तो निकल जाता है, ठीक है। तो ये आपका खांसना हो गया, तो उन्नीसवें का हो जाएगा बी सही, ठीक। चलिए बीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं, और यहाँ पे पूछा है कि पेशी जो छाती को उदर गुहा से अलग करती है क्या उसे कहते हैं। यानी कि आप सबको बताया था कि जो चेस्ट कैविटी है और एब्डोमिनल कैविटी है, इन दोनों को कौन सा मसल्स पेशी अलग करता है बच्चे। तो मुझे पता है बहुत सारे बच्चे सही कर चुके होंगे, तो इसका विकल्प हो जाएगा डी सही, डायाफ्राम बोलते हैं, मैंने दिखाया भी था। चलिए अपने बाईसवें क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चा, और यहाँ पे पूछा है कि रक्त जमने में मदद करता है, तो आप सबको पता है कभी-कभी आप भिंडी काटते होंगे, आलू काटते होंगे तो उंगली कट जाती होगी, तो उसमें क्या होता है बच्चे, उसमें जो है आपका रक्त कभी अपने से भी जम जाता है, तो वो कैसे जमता है, तो उसका कारण होता है प्लेटलेट्स, ठीक है, W B C, R B C और बहुत सारी चीज़ें पूछा हुआ है इसमें, तो इसमें जो आपका प्लेटलेट्स है वो सही हो जाएगा, ठीक है। तो प्लेटलेट्स जो है बच्चे आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। चलिए चलते हैं। अच्छा एक क्वेश्चन छूट गया ऊपर, हाँ यहाँ पूछा है कि हृदय कितने भाग में बटा हुआ है, तो बच्चे मैं आपको ऊपर ही बता चुका हूँ कि जो आपका हार्ट है ना उसमें चार गड्ढे हैं, यानी गड्ढे यानी चार रूम है जिसमें से ब्लड हो हो करके बहता है, दायां नीलय, बायां नीलय, दायां अलिंद, बायां अलिंद, ठीक है। तो चार चैम्बर में बटा हुआ है, तो यहाँ क्वेश्चन आपका हो जाएगा बच्चे चार सही, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने तेईसवें क्वेश्चन पे, और यहाँ पे पूछा है ब्रोंकाई कई छोटी शाखाओं में विभाजित है जिसे जिन्हें कहा जाता है। आप सबको मैंने बताया है बच्चे की ट्रैकिया पहले डिवाइड होती है ब्रोंकी में, या ब्रोंकस भी बोल देते हैं, और ब्रोंकस जो होता है अगेन डिवाइड होता है जिसको ब्रोंकियोलिस बोलते हैं, ठीक है। तो आपका हो जाएगा ए सही, ठीक, आ, ये हो गया। चलिए चौबीस, जो चौबीसवां क्वेश्चन है बच्चे, इसमें पूछा है कि इनहेलर का उपयोग कब किया जाता है। तो इनहेलर आप देखे होंगे कभी-कभी जुकाम होता है आप लोगों को ना, तो नाक में डाल के थोड़ा उसको खींचते हैं, सनसनाता बड़ी तेज है ना, तो उससे जुकाम आपको लगता है कि ठीक हो गया। उसी तरह से बच्चे एक और इनहेलर आता है, मूवी वगैरह में देखे होंगे जो विलन वगैरह होते हैं ना, वो मुंह से खींचते हैं, कभी-कभी हाँफने लगते हैं तो फिर ठीक हो जाते हैं। तो वो जो इनहेलर होता है अस्थमा के पेशेंट होते हैं, मुंह से उसको खींचते हैं ज़ोर से, तो कहीं ना कहीं उनको अस्थमा में आराम मिलता है। तो इन्हेलर का प्रयोग जो है अस्थमा में करते हैं बच्चे, ठीक है। चौबीसवां क्वेश्चन हो गया। पच्चीसवां पूछा है कि अगर कोई हताहत ठंडे पानी में डूब गया है तो उसको क्या होने का खतरा होता है, कौन सी बीमारी? तो बच्चे इसमें कई सारे विकल्प दिए हैं, आप देख लीजिएगा। लेकिन यहाँ पे हाइपोथर्मिया होता है, जिसको ठंड लग जाती है तो उसको हो जाता है बच्चे, ये सब मैंने बताया है आप लोगों को। तो आपका इसमें विकल्प हो जाएगा पच्चीसवें का ए सही। तो बच्चे यहाँ इस वीडियो में हमने अपने 25 क्वेश्चन जो है कंप्लीट कर लिए। कुछ हार्ट के क्वेश्चन बचे हैं, मतलब ब्लड सर्कुलेशन के, जो हम अगली वीडियो में उसको कंप्लीट कर देंगे। तो जिन बच्चों के जिसने क्वेश्चन आए हैं वो लिख करके बता दें। बाकी हम बच्चे जो है कि अगला जो एमसीक्यू है जल्दी अगली वीडियो में सारा कंप्लीट करेंगे। आ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए, अपने पर्यावरण का ख्याल ज़रूर रखिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, खुश रहिए।